नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Vivimed labs Ltd के बारे में। अगर बात करें कंपनी के बारे में, कंपनी का स्टॉक 13.35 पर ट्रेड कर रहा है। पिछले पाँच सालों में अगर बात करें तो स्टॉक 88 परसेंट तक यहाँ पर क्रेश आपको देखने को मिल चुका है। अगर हम बात करें पिछले एक साल की तो पिछले एक साल में भी आपको यह स्टॉक 55 परसेंट तक यहाँ पर क्रेश होता हुआ मिला। अगर बात करें पिछले छः महीने की तो पिछले छः महीने के अंदर भी यहाँ पर इसमें ट्वेंटी सिक्स परसेंट तक की आपको गिरावट देखने को मिली है। यानी कि कंपनी पिछले कुछ सालों से कंपनी में गिरावट होती आई है। अगर अपन बात करें लास्ट के एक महीने, लास्ट के एक महीने में भी यहाँ पर आठ परसेंट तक की आपको इस स्टॉक में गिरावट देखने को मिली है। अगर हम बात करें कंपनी के बारे में अपडेट तो कंपनी ने यहाँ पर अपने क्वार्टर फोर का रिजल्ट प्लस फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस का रिजल्ट यहाँ पर अपडेट किया है। अगर बात करें रिजल्ट, कंपनी के क्वार्टर थ्री और क्वार्टर फोर को अगर कंपेयर करें तो कंपनी के क्वार्टर थ्री के अंदर अगर बात करें जहाँ कंपनी टोटल जो इनकम है 56 करोड़ थी, वो बढ़कर फिर सिक्सटी वन, यानी टोटल इनकम इनकम के अंदर यहाँ पर इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिली है। अगर बात करें नेट प्रॉफिट कंपनी का, जहाँ पिछली बार माइनस ट्वेंटी थ्री करोड़ था, वो बढ़कर माइनस एटीन करोड़, यानी ट्वेंटी टू परसेंट का इसमें इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। लेकिन कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है अभी भी आपको लॉस के अंदर दिखाई दे रहा है। अगर बात करें कंपनी की अर्निंग पर शेयर जो कि minus two point seven seven थी, वो कम होकर minus two point one five, लेकिन कंपनी की अर्निंग पर शेयर अभी भी two point one one five की जहाँ पर आपको माइनस में देखने को मिल रही है। अगर बात करें पिछले साल के क्वार्टर फोर की, पिछले साल के क्वार्टर फोर की अगर बात करें तो पिछले साल के क्वार्टर फोर में कंपनी का टोटल इनकम फोर्टी करोड़ थी, इस साल के क्वार्टर फोर के अंदर सिक्सटी वन करोड़, यानी फिफ्टी वन परसेंट तक आपको इसके टोटल इनकम पर इंप्रूवमेंट होता हुआ दिखाई दिया। अगर बात करें कंपनी का नेट प्रॉफिट, जो पिछले साल के क्वार्टर फोर के अंदर माइनस ट्वेंटी सेवन करोड़ का कंपनी को जो लॉस था, वो लॉस कम होकर इस बार माइनस एटीन करोड़, यानी थर्टी थ्री परसेंट तक कंपनी इंप्रूवमेंट इस स्टॉक में, इस नेट प्रॉफिट में किया है। कंपनी का earning per share minus three point two two से कम होकर minus two point one five, यानी कंपनी का अर्निंग पर शेयर भी यहाँ पर आपको इंप्रूवमेंट होता हुआ नजर आ रहा है। अगर बात करें फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बाईस, तो जहाँ फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार इक्कीस के अंदर कंपनी का टोटल रेवेन्यू अठारह सौ इकहत्तर करोड़ था, वो कम होकर दो सौ अड़तीस करोड़, यानी टोटल जो इनकम है उसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा जो गिरावट देखने को मिली है। अगर बात करें नेट प्रॉफिट कंपनी का माइनस सतहत्तर करोड़ से कम होकर माइनस सिक्सटी सेवन करोड़, यानी नेट प्रॉफिट कंपनी का माइनस में चल रहा है, लेकिन इसमें दस करोड़ के आसपास आपको कमी देखने को मिली है, जो कि एक अच्छी खबर है। थर्टीन परसेंट के आसपास कंपनी ने इंप्रूवमेंट किया है। कंपनी का earning per share minus nine point one one से कम होकर minus seven point nine two, यानी कंपनी का अर्निंग पर शेयर भी आपको अच्छा खासा यहाँ पर इंप्रूवमेंट होता हुआ नजर आया है। कंपनी यहाँ पर पॉजिटिव में आने की बार बार ये कोशिश कर रही है। अगर बात करें पिछले पाँच सालों के रिजल्ट, पिछले पाँच सालों में कंपनी में आपको 88 परसेंट तक की गिरावट आपको देखने को मिली है। उसका पीछे मेन रीजन अगर आप बात देखें तो कंपनी का रेवेन्यू नेट प्रॉफिट है। पिछले पाँच सालों में कंटिन्यूसली आपको यहाँ पर डाउनवर्ड देखने को मिला है। 2018 से लेकर 2019 में आपको अपवर्ड देखने को मिला था, लेकिन उसके बाद कंटिन्यूसली आपको इस स्टॉक में डाउनवर्ड देखने को मिल रहा है। अगर बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो सेम पोजीशन नेट प्रॉफिट के अंदर आपको देखने को मिल रही है, क्योंकि 2018 से लेकर 2019, 2020 और 2021 कंटिन्यूसली यहाँ पर आपको डाउनवर्ड देखने को मिल रहा है। लेकिन 2022 में अगर अपन बात करें तो पिछले तीन सालों से कंपनी यहाँ पर माइनस से पॉजिटिव की तरफ कंटिन्यूसली अपना लॉस कम कर रही है। जहाँ 2020 के अंदर 109 करोड़ का कंपनी का लॉस था, वो 2021 में 77 करोड़ का हो गया, और 2022 के फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो ये लॉस 67 करोड़ है, लेकिन फिर भी ये लॉस काफ़ी ज़्यादा है। अगर अपन बात करें फ्यूचर प्रोस्पेक्टस की, तो अगर बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न, जिसके अंदर प्रमोटर्स की जो टोटल होल्डिंग है 28.57 है और ये कंटिन्यूसली आपको अनचेंज देखने को मिली है, लेकिन लास्ट क्वार्टर के अंदर यह होल्डिंग्स भी आपको 21.98 देखने को मिली है। लेकिन इसी के साथ एक अच्छी पॉजिटिव जो है न्यूज़ है वो उसकी बात करें तो जहाँ पिछले कुछ क्वार्टरों से कंपनी जो प्रमोटर जो प्लेज शेयर थे वो 54 परसेंट थे, वो कम करके 40 परसेंट तक आपको यहाँ पर प्लेज शेयर देखने को मिल रहा है। यानी कंपनी के लिए ये एक अच्छी खबर है। अगर हम बात करें फॉरेन इन्वेस्टर की तो फॉरेनर्स ने कंटिन्यूसली इस स्टॉक के अंदर अपना जो स्टेक है कंटिन्यूसली आपको डाउनवर्ड देखने को मिल रहा है। मार्च 2021 के अंदर जहाँ 3.1 था वो कम होकर मार्च 2022 तक 6.64 1.64 जो कि एक नेगेटिव इंपैक्ट है। अगर बात करें डोमेस्टिक डोमेस्टिक इन्वेस्टर मार्च 2021 से लेकर मार्च 2022 तक यहाँ पर इनके स्टेक के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिला है। अगर बात करें पब्लिक पब्लिक मार्च 2021 के अंदर जहाँ 68 परसेंट की होल्डिंग थी वो मार्च 2022 तक 76 यानी पब्लिक की यहाँ पर होल्डिंग आपको इस स्टॉक के अंदर बढ़ती हुई दिखाई दी है। अगर बात करें फ्यूचर प्रोस्पेक्टस की तो इस स्टॉक के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यह है कि कंपनी अपना जो रिजल्ट है, क्वार्टर रिजल्ट और ईयरली रिजल्ट अगर आपको कंपनी का पॉजिटिव में देखने को मिलेगा तो कंपनी में अच्छी खासी आपको रैली देखने को मिलेगी, लेकिन इसके लिए कंपनी को समय लग सकता है। क्योंकि अगर बात करें कंपनी के सेक्टर तो कंपनी है स्पेशल प्रकार से जो केमिकल्स है, उसके बाद में कॉस्मेटिक है, उसके बाद में कंपनी मेडिसिन भी यहाँ पर तैयार कर रही है और उसके फार्माकोलेशंस के अंदर भी कंपनी काम कर रही है और कंपनी ने यहाँ पर जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है उसके बारे में भी यहाँ पर जो बताया है। तो कंपनी के लिए यहाँ पर मार्केट में काफ़ी ज़्यादा कंपटीटर भी है, लेकिन अगर कंपनी मार्केट में सर्वाइव करती है और यहाँ पर एक अच्छा खासा, जैसे कि पिछले तीन सालों से कंपनी अपना कंटिन्यूसली लॉस कम कर रही है और प्रमोटर्स भी अपने जो है प्ले शेयर कम कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंगली अपन देखें तो दो तीन साल में या फिर जल्दी भी आपको देखने को मिल सकता है कंपनी एक अच्छा ट्रैक पे एक पॉजिटिव ग्रोथ रेट कंपनी के अंदर देखने को मिलेगा और उसके बाद यहाँ पर एक अच्छी खासी बाउंस बैक भी आपको देखने को मिल सकता है। इस कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए इसका क्वार्टर रिजल्ट और कंपनी के फाइनेंशियल ईयर के रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, जो कि फाइनेंशियल ईयर 2022 के ऊपर डिपेंड करता है। अगर कंपनी इसी प्रकार से इसको मेंटेन करके रखती है, कंटिन्यूसली पॉजिटिव के अंदर आती है, तो यहाँ पर कंपनी के लिए एक अच्छी खबर होगी और स्टेक होल्डर को भी अच्छा खासा इस स्टॉक से मल्टीबैगर रिटर्न मिल सकता है। थैंक यू दोस्तों, आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। Keep support.